नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं ClickToday के आज की इस वीडियो रिपोर्ट में। टीडीसी पार्ट टू 2020 से 23 सेशन परीक्षा दे रहे छात्र एवं छात्राएं जानते हैं कि परीक्षा से ठीक एक दिन पहले जो है वीडियो आती है हमारे चैनल के ऊपर कि कल कौन सी परीक्षाएं होने वाली है। तो ये सीरीज़ जो है हमेशा परीक्षा के दौरान जो है चलाया जाता है हमारे चैनल के ऊपर। तो आप सभी जो है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन करके रखिए, जिससे कि आपका कल होने वाला कौन से सब्जेक्ट का परीक्षा है ये आपको पता चल पाए। तो आज जो है सी और डी ग्रुप की परीक्षा थी। आज ये वीडियो 16 तारीख को रिकॉर्ड किया जा रहा है। कल 17 तारीख को कौन से कौन से ग्रुप की परीक्षा होगी, तो ई और एफ ग्रुप की परीक्षाएं जो है ली जाएंगी। ओएमआर शीट के ऊपर जो है खासा ध्यान आप लोग देंगे। ओएमआर शीट में अगर आपसे कुछ भी गलतियां हो जाती हैं तो उसके लिए आप लोग लगातार जो है कमेंट कर रहे होते हैं और पैनिक कर जाते हैं। तो आपको पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है। जिनसे भी ओएमआर शीट के ऊपर पूर्व में गलतियां हुई हैं, जिन्होंने पहला परीक्षा अपना दे लिया, उसमें अगर ओएमआर शीट में कुछ भी मिस्टेक हुआ है तो उसके लिए आपको घबराना नहीं है। आपका जो रिज़ल्ट है वो पेंडिंग में जाएगा नहीं जाएगा वो तो बाद की बात है। एकदम निश्चिंत रहिए। जो केंद्र अधीक्षक जो होते हैं, यानी कि जो इन्विजिलेटर है, जो आपको इंस्ट्रक्शन दिए हैं एग्जामिनेशन हॉल में, आप उसी को फॉलो अप करो। ज़रूरी नहीं है कि हम जो बोल रहे हैं, हम लोग जो बता रहे हैं, आप उसी को फॉलो करो, ठीक है। आप जो इन्विजिलेटर बोल रहे हैं आप वैसा ही करें, क्योंकि देखिए जब कभी भी गड़बड़ियाँ होती है ओएमआर शीट भरने में, बाद में एग्जामिनेशन सेंटर पे जो है ये करेक्शन करवाया जाता है। इनफैक्ट कॉपियाँ जो है यूनिवर्सिटी को आती है, कोडिंग होने टाइम थोड़ा दिक्कत होता है। चलिए पहले बात कर लेते हैं कि कल कौन से कौन से सब्जेक्ट की परीक्षा है। तो कल पहले पाली में सुबह नौ बजे से लेकर के दोपहर बारह बजे तक ई ग्रुप की परीक्षा चलेगी सत्रह तारीख को। Hindi, zoology, mathematics, English, Maithili paper three की परीक्षा कल जो है पहले पाली में ली जाएगी। फिर जो है दूसरे पाली में एफ ग्रुप की परीक्षा ली जाएगी सत्रह तारीख को, पेपर थ्री की ऑनर्स की। Sociology, A I H N C, botany and psychology की कल जो है दूसरे पाली में परीक्षा जो है कराई जाएगी। ये दूसरे पाली की परीक्षा दोपहर एक बजे से लेकर शाम के चार बजे तक चलेगी और आप सभी अपने अपने परीक्षा केंद्र पे आधे घंटे पहले पहुंच जाएंगे। उसके बाद जो है आगे आने वाली जो भी परीक्षाएं होंगी उसके बारे में अपडेट जो है हमारे चैनल पे आपको टाइम टू टाइम मिलता रहेगा। और आपको बता देते हैं कि जो ओएमआर शीट पे वो क्या-क्या बदलाव किए गए हैं। कल भी बहुत सारे स्टूडेंट का पहला जो है ऑनर्स पेपर रहेगा, मतलब पेपर थ्री जो है ऑनर्स का दे रहे होंगे। तो देखिए ओएमआर शीट के ऊपर इस बार जो आपको इंस्ट्रक्शन वाले कॉलम में जो है चेंज किया गया है। यहाँ पे आपको अपना नाम भरना रहेगा, दाहिनी ओर फादर्स नेम भरना रहेगा, मदर्स नेम भरना रहेगा और आधार नंबर आपको जो है लिखना रहेगा। इसके लिए कॉलम अच्छे खासे जो है बनाए गए। ये हमने जो है आपको बताया है कि क्या-क्या चीज़ें जो बदली गई है। इसके नीचे आप देखिएगा सब्जेक्ट का जो नाम है वो आप पूरा पूरा लिखिएगा, आधा अधूरा मत लिखिएगा। बहुत लोग बता रहे थे कि बिजनेस लॉ में हमने बी यू एस और एल ए डब्ल्यू लिख दिया है, तो क्या हमारा जो है रिजल्ट नहीं आएगा, मार्क्स पेंडिंग में जाएगा, ऐसा कुछ होगा क्या? देखिए घबराने की ज़रूरत नहीं है, जो भी समस्या आएंगी वो बाद में दूर कर ली जाएंगी, इसलिए जो है आप लोगों को चिंता में नहीं जाना है। आगे से ध्यान रखिएगा, अपने सब्जेक्ट का जो है पूरा पूरा नाम जो है लिखिएगा।
उसके नीचे आप देख रहे हैं स्टूडेंट नेम, आप अपना पूरा नाम जो है सही सही लिखेंगे और कैपिटल लेटर में ही लिखेंगे। यहाँ पे आपको एग्जामिनेशन डेट लिखना है और यहाँ पे एग्जामिनेशन डेट लिखने के बाद नीचे जो गोला को सही तरीके से भरना है। सब्जेक्ट कोड चूँकि जो है आपके क्वेश्चन पेपर पे नहीं दिया हुआ है तो आपको भरने की ज़रूरत नहीं है, खाली छोड़ देंगे। हाँ, आपका ऑनर्स पेपर है तो आप ऑनर्स पेपर के गोले को जो है रंग देंगे यहाँ पे। अगर आपका सब्सिडरी पेपर होगा तो सब्सिडरी पेपर में रंगेंगे, अगर आपका जनरल पेपर होगा तो जनरल में रंग देंगे। फिर यहाँ पे जो है पेपर नंबर की बात आ रही है तो ऑनर्स पेपर आपका थ्री है तो आप जो है ज़ीरो और थ्री में जो यहाँ पे भरेंगे, अथवा जो आप इन्विजिलेटर से एक बार पूछ लेंगे सर यहाँ पे क्या भरे, ठीक है, क्योंकि पेपर नंबर में यूजुअली जो आपका ऑनर्स पेपर रहता है पेपर थ्री पेपर फोर वही जो है यहाँ पे भरा जाता है। इसके बाद सीधे नीचे आते हैं रजिस्ट्रेशन नंबर में। रजिस्ट्रेशन नंबर में जहाँ पर कि आपका जो है अंकों में जो है दिया हुआ है तो यहाँ पे अपना अंक भरते हुए नीचे गोला घेरा लगाएंगे, या फिर आ, आप जो है नीचे गोला घेरा नहीं भी लगाएंगे तो ऊपर जो बॉक्स में भरेंगे। और अल्फ़ाबेट्स वाले सेक्शन में जो आपको कुछ भी नहीं करना है। हालांकि बहुत सारे केंद्रों पे बोला जा रहा है कि आप अपना जो है यहाँ पे अल्फ़ाबेट्स लिखें और जो आपका नंबर्स में दिया वो नंबर्स लिखें और नीचे जो है नंबर्स वाले कॉलम में जो घेरा लगा दें, ठीक है। ये आपके ऊपर है और जो वहाँ पे बोला जाता है इंस्ट्रक्शन उसे आप फॉलो करेंगे। रजिस्ट्रेशन ईयर में आपको जो है ट्वेंटी ट्वेंटी भरना है, यानी कि यहाँ पे तो दो ज़ीरो भरेंगे, ऊपर लिखेंगे और नीचे गोला को जो है भर देंगे दो और ज़ीरो पे। और जो आपका रजिस्ट्रेशन ईयर जो भी स्टूडेंट रेगुलर वाले होंगे वो दो और ज़ीरो भरेंगे, और जो भी प्रमोटेड स्टूडेंट होंगे दो हज़ार उन्नीस से बाईस सेशन के वो जो है एक और नौ भरेंगे, क्योंकि आपके रजिस्ट्रेशन नंबर में ही जो है पहले में उन्नीस लगा होगा तो वो उन्नीस का रजिस्ट्रेशन है, और जो भी बीस वाले स्टूडेंट होंगे शुरू में ही उनका जो बीस लिखा हुआ है तो वो बीस का रजिस्ट्रेशन है। तो जो रेगुलर स्टूडेंट है वो ट्वेंटी ट्वेंटी ही भरेंगे, यहाँ पे भी टू ज़ीरो और यहाँ पे भी टू ज़ीरो, और नीचे जो है गोला में टू और ज़ीरो पे जो है घेर देंगे। इसके बाद ठीक नीचे आएंगे, अपना रोल नंबर भरेंगे। रोल नंबर भरने के साथ नीचे दिए गए गोले को जो है भरेंगे। कॉलेज कोड आपको जो है आपके एग्जामिनेशन सेंटर पे बताया जाएगा और सेंटर कोड भी जो है आपके एग्जामिनेशन केंद्र पे ही बताया जाएगा, तो उसको सुन करके पूछ करके जो है आप सही पूर्वक जो भर के यहाँ पे गोला को रंग देंगे। फिर सिटिंग, कौन से सिटिंग में आपका परीक्षा आ रहा है, फर्स्ट सिटिंग सेकंड सिटिंग में, ये आपको यहाँ पे भरना रहेगा। फिर नीचे अपना फुल सिग्नेचर जो है करना रहेगा। बहुत सारे छात्र छात्राएं सिटिंग में नहीं भर पा रहे हैं, वन और टू में जो है छोड़ दे रहे हैं, भूल जा रहे हैं, बाद में सोच रहे हैं कि कहीं पेंडिंग तो नहीं जाएगा। देखिए ये सब दिक्कतें जो है आपको आगे नहीं आएगी। हाँ, होगा यही कि आपका रिजल्ट जो है देरी से आएगा, क्योंकि पार्ट थ्री वाले जो स्टूडेंट दो हज़ार उन्नीस से बाईस सेशन वाले हैं उनके कॉपी में ऐसी जो है गड़बड़ियाँ पाई गई, तो रिजल्ट आने में देर लग रहा है। और इनफैक्ट जो टीचर कॉपी चेक किए थे वो लोग भी कुछ गड़बड़ी की है जिसकी वजह से रिजल्ट में टाइम लग रहा है। तो ऐसा आप लोगों के साथ भी हो सकता है अगर आप कोई भी बॉक्स को खाली छोड़ते हैं या गलत भरते हैं तब। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, तब तक के लिए हम चलते हैं, धन्यवाद। अगर आपका कोई और सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट करेंगे।